Hello friends, I am Anushka and I study in 10th standard. I study in JLN Cedar Scandry School, Gohana and today we are going to solve some problem of exercise 2.2 of our class. Find the zeros of the following quadratic polynomials जो हमें यह polynomial दे रखा है, इसका जो है 0 निगालना है और इनका दिलेशनशिप बताना है zeros और कोफिशेंट के बीच का equation हमारी polynomial equation है x2-2x-8 x के साथ कुछ नहीं है तो मतलब 1 x के साथ क्या है –2 तो b हमारा –2 और c क्या है –8 अब हमारी equation है, इसको solve करना है x2-2x-8 अब इसको कैसे solve करेंगे हम multiply करें तो हमारा आना चाहिए 8x² और add करें तो क्या आना चाहिए हमारा –2x अब 4 और 2 यह ऐसे number है जिनको हम multiply करेंगे तो 8 आता है तो एक बार करके देख लेते हैं 4 और 2 multiply करेंगे तो 8 आएगा और add करेंगे तो अब इसको हम minus का ले ले और इसको plus का ले ले तो फिर क्या हैगा minus 2 और इसका क्या है जाएगा 8 अब हम x लगा के इसको solve कर देंगे x लगा दिया अब इनको common निकाल लेंगे इन दोनों में क्या common है x और क्या बच गया x minus 4 इन दोनों में क्या common है? प्लस का 2 और क्या बचगे x-4? x-4, x-4 ये common हाजेंगे और x-2 रहेजगा अब हमें इनकी zeros निकालने हैं तो क्या रखेंगे? इकॉल में 0 रखेंगे इसको भी इकॉल में 0 इसको भी इकॉल में 0 x-4 equals to 0 x-4 equals to 0